Hello friends, welcome to my channel. फिर देखिए आज मैं ये दो कलर की डिजाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये पैटर्न बनाने में। इस पैटर्न को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। बच्चों के स्वेटर में बहुत अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इसको ब्लाउज में डालिए, Cardigan, जैकेट, मफलर या बेबी कैप, जहां भी चाहे आप इसको बना सकती हैं। तो देखिए राइट साइड है ये इस पैटर्न का और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो आप अपने मनपसंद किसी भी दो कलर में बना सकती हैं। तो चलिए इस डिजाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें फाइव के मल्टीपल फंदे चाहिए। Five plus five plus five plus one extra हमारी ये डिजाइन सेट हो जाएगी और ये डिजाइन हमारी छः सिलाइयों में बनके कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने five plus five plus five करते हुए टोटल ट्वेंटी फाइव और प्लस वन यानी टोटल ट्वेंटी सिक्स फंदे ले लिए हैं। फर्स्ट रो राइट साइड से हम स्टार्ट करेंगे। तो पहले फंदे को उतारेंगे और सारे फंदे हमने पहली सिलाई सीधी तरफ से सीधा सीधा ही बना के कंप्लीट करना है। तो इसको हम पूरा सीधा सीधा बनाएंगे। तो आप अपने फंदे एडजस्ट कर लीजिए, इसके बाद इस पैटर्न को स्टार्ट करिए। तो फर्स्ट रो जो हमारा बॉर्डर है उसी कलर से हम बना रहे हैं, पूरा सीधा सीधा। आप कोई भी कलर इसमें लगा सकती हैं। तो देखिए इस तरीके से ये फर्स्ट रो पूरी सीधी सीधी बना के कंप्लीट। अब सेकेंड रो को भी हम पूरा सीधा सीधा ही बनाएंगे। तो इसको इस तरह से पूरा सीधा सीधा, आप चाहें तो लास्ट वाला फंदा उल्टा भी बना सकती हैं। फर्स्ट रो पूरा सीधा राइट साइड से और सेकेंड रो पूरा सीधा रॉन्ग साइड से। तो ये दो सिलाई हमारी यहाँ पे बेस कलर से बनेगी। लास्ट वाले फंदे को मैं उल्टा बना ले रही हूँ। यहाँ पे मैंने दूसरा कलर देखिए ऐड कर रखा है। अब हमारी जो तीसरी सिलाई है थर्ड रो डिजाइन की, वो हमारे दूसरे कलर से बनेगी। तो यहाँ पे देखिए अब हमारा डिजाइन स्टार्ट होगा। तो ये हमारा एच का फंदा है, इसके बाद हम काउंट करेंगे। तो अब देखिए एक, दो, तीन और ये चार, चार फंदे हमने सीधे बनाए। पांचवें फंदे को बिना बुने उतार लेना है। फिर से देखिए ये हमारा एच का फंदा है, इन्हीं पांच फंदों को हमें रिपीट करना है, ये चार ये और एक ये। तो फिर से देखिए एक, दो, तीन, चार फंदे हमने सीधे बनाए और अगला फंदा, पांचवा फंदा हमने उतार लिया।
एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने बना लिए और एक पांचवा फंदा उतार लिया बिना बुने। एक, दो, तीन, चार सीधे फंदे और पांचवा फंदा बिना बुने उतार लिया। लास्ट में एक, दो, तीन, चार सीधे फंदे और ये हमारा जो एच का फंदा है इसको हम अपनी तरफ ऊन करके उल्टा बना लेंगे। अब देखिए चौथी सिलाई इस रो की, इस डिजाइन की, तो ये देखिए पहला फंदा को हम उतारेंगे और इसके बाद एक, दो, तीन, चार फंदे हमने सीधे बनाए, ऊन अपनी तरफ करेंगे और उतारे हुए फंदों को, फंदे को उतार लेंगे। फिर से देखिए ऊन पीछे करेंगे, ये हमारा एच का फंदा है और ये हमारे जो पांच फंदे बचे इन्हीं को हमें रिपीट करना है। तो अब देखिए एक, दो, तीन, चार फंदा हमने सीधा बनाया, ऊन अपनी तरफ करेंगे और उतारे हुए फंदे को हम एक बार फिर से उतार लेंगे और ऊन पीछे कर देंगे। इसको जो हमने बिना बुने उतारा था राइट साइड से। अब देखिए एक, दो, तीन, चार सीधे फंदे, ऊन अपनी तरफ, ये फंदा हमने फिर से उतार लेना है। फिर ऊन पीछे करेंगे, एक, दो, तीन, चार फंदा हमने सीधा बनाया, ऊन अपनी तरफ, उतारे हुए फंदे को फिर से उतारेंगे और ये इस तरह से हम रॉन्ग साइड से ही करेंगे। एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे और जो हमारा एच का फंदा है उसको हम उल्टा बनाएंगे। देखिए चार सिलाई यहाँ पे कंप्लीट हो गई हमारी। पांचवी सिलाई ये देखिए फिर से तीसरी सिलाई की तरह बनाएंगे। एच का फंदा हमने उतार लिया। अब इसके बाद एक, दो, तीन, चार सीधे फंदे और इसको हम बिना बुने उतारेंगे एक बार फिर से। तो जब हम राइट साइड से बनाएंगे तो हमें फन, इस धागे को कहीं भी आगे पीछे नहीं करना है। ये उतार लिया, फिर से रिपीट करेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये फंदे को एक बार फिर से उतार लेंगे। पांचवी सिलाई है हमारी, यानी कि फिफ्थ रो। तो ये चार फंदे हम बिन लेंगे और पांचवें फंदे को बिना बुने उतार लेंगे। एक, दो, तीन, चार, इसको हमने उतार लिया। एक, दो, तीन, चार और एच का फंदा उल्टा।
अब फाइनल रो जो हमारी है तो उसको भी देखिए, पहले फंदे को हमने उतार लिया। अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, सीधा फंदा, ऊन अपनी तरफ और इसको हम फिर से उतार लेंगे, यानी ये चौथी बार हम इस फंदे को उतार रहे हैं। ऊन पीछे, एक, दो, तीन, चार, ऊन अपनी तरफ, ये फंदा एक बार फिर से उतारा, फिर ऊन पीछे, एक, दो, तीन, चार, ऊन अपनी तरफ, ये फंदा हमने उतार लिया, फिर से ऊन पीछे और एक, दो, तीन, चार, ऊन अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को उतार लेंगे फिर से बिना बुने, ऊन पीछे करेंगे और एक, दो, तीन, चार फंदे को सीधा बनाया और एक का फंदा जो है लास्ट का उसको उल्टा। तो ये यहाँ पे हमारी डिजाइन देखिए कंप्लीट हो गई। अब इस कलर से जो हमारा बेस कलर है इसको हम सारे फंदों को सीधा सीधा बना देंगे तो हमारा ये बॉक्स टाइप का डिजाइन बनके तैयार हो जाएगा। तो देखिए ये इस तरह से, अब ये जो फंदा हमने अभी तक उतारा है इसको भी हम सीधा बनाएंगे ऐसे, एक, दो, तीन, चार जो हमने बनाए हैं और ये पांचवा फंदा जो उतारा था इसको अब हम ऐसे सीधा बना देंगे। तो इस तरह से हमारी ये डिजाइन आती जाएगी। एक, दो, तीन, चार और ये फंदा देखिए उतार लिया। एक, दो, तीन, चार और ये फंदा उतार लिया। एक, दो, तीन, चार और लास्ट वाला फंदा उल्टा। और इस तरफ से फिर से हम सारे फंदों को सीधा सीधा बना लेंगे। तो पहले फंदे को उतार लिया मैंने और अब इसको हम सभी फंदों को सीधा सीधा बनाते जाएंगे। ये देखिए सभी फंदों को सीधा सीधा।
लास्ट का फंदा उल्टा। तो ये देखिए इस तरह से बन के आएगा। यहाँ दो जगह शायद मैंने उतार लिया था तो मैंने उल्टे तरफ से इसको क्लियर कर लिया। तो ये देखिए यहाँ पे जब हम फिर से फर्स्ट रो रिपीट करेंगे यानी अपने बेस कलर से, तो सारे फंदों को सीधा बनाएंगे राइट साइड से और फिर रॉन्ग साइड से भी सारे फंदों को सीधा बना देंगे। अब फिर अपना ये कलर लगाएंगे और सेम इसी डिजाइन को रिपीट करते जाएंगे इन्हीं फंदों को। तो हमारी ये डिजाइन इस तरीके से बनती जाएगी। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।